नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, यूक्रेन के खिलाफ रूस का हमला लगातार बढ़ता ही जा रहा है और इस बीच यूक्रेन के मेयर ने चौंका देने वाला दावा किया है और उन्होंने रूस पर वैक्यूम बम दागने का आरोप लगाया है और वैक्यूम बम न्यूक्लियर बम के बाद सबसे ज्यादा खतरनाक बम होता है और इसे रूस ने father of all bomb का नाम भी दिया है। वहीं आपको बता दूं कि सैन्य कार्रवाई शुरू करने वाले रूस के पास सभी बमों का बाप मौजूद है, जिसे father of all bomb कहते हैं और दुनिया का सबसे शक्तिशाली गैर परमाणु बम है। और अगर आप father of all bomb के बारे में कुछ भी नहीं जानते तो आपको बता दूं कि ये बम सभी बमों से बढ़कर और बेहद ही खतरनाक बम है। वहीं रूस के पास जो बम मौजूद है वह थर्मोबैरिक बम है और यह कई नामों से जाना जाता है, जैसे कि एरोसोल बम, वैक्यूम बम या ईंधन हवा विस्फोटक। और यह एक सुपर शक्तिशाली गैर परमाणु बम है जिसमें 44 टन से अधिक टीएनटी के बराबर विस्फोट होता है। वहीं इस बम को रूस ने 2007 में विकसित किया था और इकहत्तर सौ किलो वजन वाले इस बम का इस्तेमाल करने पर यह रास्ते में आने वाली बिल्डिंग और इंसानों तक को तबाह कर देता है। और रूस ने इस वैक्यूम बम का इस्तेमाल 2016 में सीरिया पर किया था और यह बेहद खतरनाक बम है। यह 44 टन टीएनटी की ताकत वाला धमाका कर सकता है। और इस बम की एक और खासियत है कि यह ऑक्सीजन को सोख कर बड़ा धमाका करता है और ऐसे धमाकों के कारण इसमें से अल्ट्रासोनिक शॉक वेव निकलती हैं और अधिक तबाही लाती हैं, इसलिए इसे दूसरे हथियार के मुकाबले ज्यादा पावरफुल माना जाता है। और इस खतरनाक बम को तैयार करने के पीछे अमेरिका है और अमेरिका ने 2003 में mother of all bomb तैयार किया था और इसका नाम G B U forty three है। और अमेरिका ने इस बम का ट्रायल फ्लोरिडा में किया था और यह 11 टन टीएनटी की ताकत वाला धमाका कर सकता है, जबकि रूसी बम 44 टन टीएनटी की ताकत के साथ धमाके को अंजाम दे सकता है। और अमेरिका में तैयार हुए बम के जवाब में रूस ने father of all bomb को तैयार किया था और रूस का बम अमेरिका के मुकाबले अधिक ताकतवर है। वहीं रूस ने इस बम को इसलिए भी तैयार किया था ताकि दुनिया को ये बता सके कि रूस किस हद तक पावरफुल है और कभी भी कोई भी देश रूस पर हमला करने से पहले 100 बार सोचे। और father of all bomb 300 metre के दायरे में नुकसान पहुंचा सकता है और यह विनाशकारी हथियार एक जेट से भी गिराया जाता है और इससे हवा के बीच में विस्फोट होता है और यह हवा में ऑक्सीजन को बाहर खींचता है और एक छोटे परमाणु हथियार के समान असर पैदा करता है। वहीं इस बम को विमान से गिराने के साथ-साथ जमीन से भी छोड़ा जा सकता है और एक निर्धारित ऊंचाई तक ले जाने के बाद इस बम के ईंधन को बादलों पर ऑक्सीजन के साथ मिलाकर फैला दिया जाता है और इसके बाद इन बादलों में विस्फोट कराते ही इसके संपर्क में आने वाली चीजें या इमारतें नेस्त नाबूद हो जाती हैं और हवा में विस्फोट किए जाने वाले इस वैक्यूम बम की शक्ति परमाणु हथियारों के बराबर बताई जा रही है और इसमें नैनो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है और इसके धमाके से रेडिएशन का खतरा बिल्कुल नहीं होता है। अब आप लोगों का क्या कहना है रूस के खतरनाक father of all bomb के बारे में, कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को दबाना ना भूलें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।